हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का अनीता जी के किचन में। तो आज हमारे किचन में बनने जा रहा है दोस्तों मटर का नमूना। काफ़ी दिनों से दोस्तों का रिक्वेस्ट आ रहा था कि मैं मटर का नमूना बनाऊँ। तो मटर तो काफ़ी दिनों से आना स्टार्ट हो गया है बाज़ार में, लेकिन अभी हमारे खेत में नहीं हुआ है। खेत में अभी इतना बड़ा बड़ा पौधा हुआ है। तो बाज़ार से हम भी मटर लेके आए हैं और आपको हम बना के दिखाएँगे मटर का नमूना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बनाना। और ये जो नमूना है ना, आप रोटी से भी खा सकते हैं, चावल से भी खा सकते हैं। तो चलिए बनाते हैं। तो हरे हरे मटर लें जब भी आप बाज़ार से लाएँ, और उसको हम मटर का छिलका हम उतार लेंगे। और दोस्तों मटर का छिलका का भी रेसिपी बनता है, लेकिन वो कच्चा मटर का छिलका होता है। तो वो मैं जब बताऊँगी जब हमारे खेत में मटर हो जाए, उसके बाद मटर का छिलका का कैसे बनता है सब्जी, ये भी बताऊँगी। तो यहाँ पे देखिए मटर को हम छील लेते हैं फटाफट, और हरा हरा मटर है देखिए। मटर छीलते वक्त आप लोग कितना मटर खा जाते हैं बताइएगा, क्योंकि मैं तो आधा खा जाती हूँ। इसलिए मैं बच्चों को बोलती हूँ तुम ही छील दो, तो मैं खा जाऊँगी सारा। तो शाम हो जाएगी, जल्दी जल्दी हम छील लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, हम छोटे साइज़ का आलू लिए हैं। ये छोटे साइज़ का ना आलू आप नमूना में डालेंगे तो बहुत टेस्टी बनता है। तो आपका मर्जी करे तो इसका छिलका उतारें चाहे ना उतारें, लेकिन ये नया आलू होना चाहिए। तो मैं भी देखिए छिलका नहीं उतारूँगी, इसे दो भाग काटेंगे, इस तरीके से दो भाग करके और रखते जाएँगे। अगर मन कर रहा है आपका छिलका उतारने का तो छिलका उतार सकते हैं, ऐसी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ये बड़ा टेस्टी लगता है नमूना के अंदर ये आलू, छोटे आलू जो बेबी आलू बोल सकते हैं आप। तो ये जो बेबी आलू है वो शहरों में आसानी से मिल जाता है, इतना बड़ा बड़ा पोटली बना बना के बिकता है, मैं देखी हूँ दिल्ली में। और हमारे गांव में तो कोई पूछता नहीं है, पाँच रुपये किलो मिल जाता है। <laughs> दस का डेढ़ किलो लाए हैं लाला जी। अब यहाँ पे हम देखिए पानी डाल के इसे हाथों से मसल लेंगे ना, तो आधा आधा छिलका उतर जाता है, समय का बचत हो जाता है। बस इसीलिए इसका इस तरीके से हम लोग मसल के और तब धोते हैं कि जो मिट्टी वगैरह होता है ना वो उतर जाता है। देखिए कितना सफा हो गया। तो कभी भी मिट्टी वाला आलू हो तो उसे तीन से चार पानी धोए अच्छे तरीके से, नहीं तो अगर दांत के नीचे किस किस किया ना तो सारा मजा किरकिरा हो जाएगा। और साग को तो चार पांच पानी धोए।
करेगा तो बढ़िया ही तो बात है।
<laughs> दोस्तों लाला जी बोल रहे हैं कि किस किस करेगा तो अच्छी बात है ना।
हाँ। तो सर्दियों के दिन में हम लोग चूल्हा में आग रखते हैं। हाँ तो देखिए हम लकड़ियाँ इसमें जला लेते हैं। चूल्हा जलाइले जिगर से पिया। जिगर में बड़ी आग। <laughs> चूल्हा तो धरा नहीं। आँख में खाली पीली धुआँ चला गया। तो चूल्हा जल गया है दोस्तों। अब आओ देखें ना ताव कढ़ाई चढ़ा देंगे। सर्दियों के मौसम में दोस्तों काम करने का बिल्कुल इच्छा नहीं करता है। मन करता है दो चार स्वेटर पहन के रजाई में बैठे रहे। तो तड़का में जाएगा दो तीन तेज पत्ता और दो चुटकी मेथी। सरसों का तेल डालेंगे हम कढ़ाई में। तो यहाँ पे हम चार छोटे चम्मच सरसों का तेल डाल रहे हैं। तड़का हम डाल देंगे कढ़ाई में। हमारा तड़का बहुत अच्छा भुन गया है। तो यहीं पे हम जो आलू काटे हैं वो डालेंगे। आलू डाल दिए दोस्तों। अब इसको ना धीमी धीमी आँच पे हम छोड़ देंगे। हाँ और चलते हैं फटाफट कहाँ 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 चलेंगे बताइए। आइए मेरे पीछे पीछे आप भी। जहाँ मैं जाती हूँ वहीं चले आते हो। चोरी चोरी मेरा दिल क्यों चुराते हो? तो दोस्तों, अब हम क्या करने वाले हैं दिखाते हैं आपको। डिसीजीज क्या बोलते हैं? इसका इंग्लिश क्या बोलते हैं? ग्राइंडर। ग्राइंडर के पास आ गए हैं। ये देख रहे हैं ग्राइंडर है ये देसी ग्राइंडर। I am making. तो सबसे पहले हम दोस्तों मसाला पीसेंगे। तो मसाले में लिए है एक गांठ लहसुन, ये देखिए, और यहाँ पे तीन चार ये हरा मिर्चा, एक छोटा चम्मच जीरा और काली मिर्च दस से पंद्रह पीस। इन सबको हमें पीस लेना है।
दरदरा पीसेंगे तो भी स्वादिष्ट, बारीक पीसेंगे तो भी स्वादिष्ट। तो कौन सा आप कीजिएगा बताइए। तो मैं भी दरदरा ही पीसूँगी दोस्तों। मसाले का जो फ्लेवर है ना, जिसका जो अरोमा होता है, दरदरा में मज़ा आ जाता है। तो ऐसे हम लोग करते हैं ना तो जल्दी खाना बन जाता है। वैसे भी बुढ़ारी में तो अकेले ही बनाना है, बच्चे तो चले जाएँगे जॉब पे, तो उसका प्रैक्टिस अभी से ही कर ले रहे हैं। मसाला is ready, it's okay. और यहाँ पे देखिए, चूल्हे पे देखेंगे तो हमारा जो आलू है वो गुस्से में लाल हो गया है। तो अब हम इसमें मसाला डाल देते हैं। अब इसमें हमें थोड़ा सा आधा चम्मच हल्दी डालना है। तो हल्दी आप अभी डाल लें या बाद में डालें, लेकिन अभी हम पीसना है हमको मटर। तो चलते हैं मटर पीसते हैं पहले। तो ये हरा मटर जो लिए थे हम, इसे किस तरीके से हम पीसेंगे आपको दिखाते हैं। इसका भी एक ट्रिक है। इसको ना कुछ को हम बारीक पीसेंगे या कुछ को दरदरा पन से थोड़ा ज्यादा। उड़ रहा है गाना। उड़ती पतंग से थी वो। देखिए दोस्तों, हम पहले बारीक पीस लेते हैं। धीमी आंच पे पकेगा। पीस लिए हैं। अब इतना को हमें कैसे बनाना है ये देखिए। इसको ना इसके दाने फोड़ देने हैं। ये देख रहे हैं, इसके जो दाने हैं वो कैसे तोड़ना है मैं आपको दिखाती हूँ।
ये देखिए, इस तरीके से इसके दाने तोड़ देने हैं। दो दो दाल हो जाएगा। इसका जो छिलके हैं ना, ये थोड़ा अलग से हो जाते हैं, ये देख रहे हैं? तो इस तरीके से ना आप पीसिएगा। अगर इस तरीके से आप ना कर पाए दोस्तों तो कोई बात नहीं, मिक्सर जार में इसे दरदरा पीस लें। लेकिन हम लोग तो ये सिलबट्टे का इस्तेमाल करते हैं ना तो जैसा मर्ज़ी वैसा पीस लेते हैं। तो सभी को पीस लेते हैं और जो इतना है ना, कम से कम बीस मतलब बीस दाना, उसको साबुत रखेंगे। तो हम सभी चीज़ों को पीस लिए हैं, अपने मन मुताबिक आपको दिखाए भी, और इसे उठा लेंगे।
टांगी देना।
तो देखिए दोस्तों तो मसालों के साथ देख रहे हैं कैसे आलू एकदम बिल्कुल तो मसालों के साथ देख रहे हैं कितना बढ़िया लाल हो गया है आलू। अब हम यहीं पे डालेंगे ये पिसा हुआ अपना मटर और साबुत मटर भी इसी में है सब। और यहीं पे हम दो टमाटर को इस तरीके से बारीक बारीक काट लिए हैं। दो चुटकी भर हल्दी। तो दोस्तों, अब हमें फिर से भूनना है इसे। तो जैसे कि आप देखे होंगे कि जब हम मसाले पीस रहे थे तो लाला जी इसे चला रहे थे। वैसे तो इसे चलाने का हम लोगों को ज़रूरत नहीं पड़ता क्योंकि धीमे आँच पर हम लोग छोड़ देते हैं। जो गाँव की औरतें होती है, छोड़ देती है धीमी आँच पे और जब तक मसाला और मटर पीस डालती हैं। तो लाला जी हैं तो भाई हेल्प कर देते हैं क्योंकि नहीं तो सुनेंगे भी ना। <laughs> इसीलिए डर के मारे।
वाला बर्तन कहाँ बा ना हो लोग को कहीं बा।
वही बा। धीरे धीरे बोल कोई सुन, सुनना ले रे कोई सुन, हमको किसी का डर नहीं, कोई ज़ोर जवानी। हाँ। तो अभी तक तो धीमे धीमे आँच जल रहा था, अब हम थोड़ा तेज करेंगे, प्रेशर बढ़ाएँगे। यहीं पे हम स्वाद अनुसार नमक भी डाल लेते हैं और डाल के भूजिंग भूजिंग भूजिंग, कम से कम पाँच मिनट भूजिंग। तो ये जो नमूना है ना दोस्तों, यूपी और बिहार में बहुत ही फ़ेमस है और अलग अलग जगह पे अलग अलग तरीके से बनाया जाता है। तो मैं कम मसाले के साथ बनाई हूँ नमूना और यकीन मानिए दोस्तों, बहुत ही टेस्टी लगता है, बहुत ही यम्मी। आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा इस तरीके से। आप आप चाहे तो इसमें अदरक डाल सकते हैं, धनिया पाउडर डाल सकते हैं, गरम मसाला डाल सकते हैं, लेकिन मैं ये सब चीज़ों को अवॉइड कर रही हूँ इसमें और मैं देसी तरीके से बना रही हूँ।
तो जब तक हमारा नमूना भून रहा है, तब तक हम आटा सान के तैयार कर लेते हैं और पराठे बनाएँगे गर्मा गर्म। हम का करी। आटा हम भून लिए हैं, इधर हमारा नमूना भी बहुत अच्छा भून गया है। ये ना सौंधा सौंधा हो जाता है, कढ़ाई के तल्ले में चिपकने लगता है। तो अब इसमें हम पानी डालेंगे।
एकरे कथी करो जोन बा बाकी इसका के।
पानी उतना डालेंगे जितना हम मतलब गाढ़ा ही रहे, ज़्यादा पतला ना हो कि चावल से भी खा सकें, रोटी से भी खा सकें।
हाँ सही रही। हाँ।
तो हमारा नमूना बन के तैयार हो गया है दोस्तों। तो ऊपर से हम डालेंगे हरा धनिया का पत्ती। जय श्री राम। तो हमारे यहाँ का ना जो मंदिर है, वहाँ पे गाना बजने लगा माता रानी का मंदिर में। अब हम जल्दी जल्दी पराठे बना लेंगे। देखिए नमूना कितना बढ़िया गाढ़ा बन के तैयार हुआ है, देखिए। तो इसे पकाते हुए हमें सात आठ मिनट हो गया है। इसे हम गर्मा गर्म ही खाएँगे। तो अभी मैं पराठा बना लेती हूँ, उसके बाद गर्मा गर्म आपको परोसूँगे। जानकी कढ़ाई रख ली। तवे पे हम कढ़ाई रख लिए। तो, तो चूल्हे पे हम एक तवा रख लिए हैं। अब हम गर्मा गर्म पराठे बना लेते हैं और आपको सब प्रकार दिखाएँगे। तो अभी भक्ति में मन मगन है। श्री राम जानकी बैठे हैं मेरे सीने में। सॉन्ग बज रहा माता रानी के मंदिर में। तो दोस्तों हम सारे पराठे बना लिए हैं। ये देखिए कैमरामैन को भूख लग गया था, वो दिखाया ही नहीं। तो मैं आपको दिखाती हूँ किस तरीके से मैं पराठे बनाई हूँ। तो इस तरीके से हम पराठे बेल के और थोड़ा सा सरसों का तेल लगा के फोल्ड करके तब बनाए हैं। ये बिल्कुल सिंपल पराठा है। आप लोगों को नहीं दिखाऊँगी तो आप लोग सोचेंगे, पता नहीं कब पराठे बना लिए, हमको तो दिखाए नहीं। तो पराठे हम बेल लिए हैं, तवा पे डाल के पका लेते हैं। लास्ट पराठा है, बना लेते हैं। कैमरामैन को बड़ा तेज भूख लगा था दोस्तों। चल जो, शांत रहो। भूख लगे भी क्यों ना, नमूना जो बना था।
थोड़ा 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 तेल लगा के मैं पराठे तैयार की हूँ सारा का सारा। पराठे में ना सरसों का तेल खाना पसंद करते हैं। आप घी भी लगा सकते हैं और बढ़िया बढ़िया करारा करारा बना लें। कभी कभी वीडियो के शूट के बीच में कुछ ऐसा होता है, किसी को भूख लग जाती है, किसी को कुछ हो जाता है। तो लास्ट पराठा है, बना के जल्दी से हम लोग खाएँगे।
अरे भैया।
तो पराठे गर्मा गर्म तैयार है और ठंड में तो सभी को मज़ा आता है गर्मा गर्म खाने में। मैं भी गर्मा गर्म सर्व कर लेती हूँ। तो सब कर, सर्व करने के लिए हम एक कटोरा लिए हैं और कटोरा में नमूना को हम डाल लेंगे। आप प्लेट में खाएँ, हम लोग तो कटोरा में ही खाते हैं। और देखिए, चूल्हे के पास रखी हूँ कि गर्माहट रहेगी। तो दोस्तों, पराठे भी बनके तैयार हैं और नमूना भी तैयार है। देख लीजिए कैसा। तो पराठे भी तैयार है, खाने वाले भी तैयार हैं, जैसे कि बीरू भी तैयार है, बसंती भी तैयार है। <laughs> तो दोस्तों, फटाफट अब सर्व कर लेते हैं। आग सेकेंगे और खाएँगे, आप प्रभु के गुण गाएँगे। तो आपको कैसा लगा दोस्तों हमारा ये मटर का नमूना बनाने का तरीका, बताइएगा कमेंट बॉक्स में, और इस तरीके से ज़रूर बना के खाइएगा। तो मैं देती हूँ टेस्ट करने के लिए लाला जी को, वो खुद बताएँगे आपको कि कैसा इसका टेस्ट है।
तो सबसे पहले आप लोग खा लीजिए।
अब देखिए, दूर से देवता लोगों को इसलिए खिलाया जाता है कि चख लेते हैं देवता, टेस्ट ले लेते हैं।
बहुत बढ़िया बना हुआ है।
नमक वमक सही है,
हाँ ठीक है।
ये ज्यादा तीखा अच्छा नहीं लगता है, ये ना मीठा मीठा नहीं अच्छा लगता है ना जी। हाँ, हम लोगों को भी मीठा मीठा, इसका मिठास जो है ना मन को मोह लेती है। तो दोस्तों हम लोग तो एंजॉय कर रहे हैं मटर के नमूना और पराठे के साथ। तो आप भी बनाइएगा अपने घरों में, खाइएगा। तो मिलते हैं फिर एक नई वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय, एंजॉय मटर का नमूना और तीन कोन वाला पराठा। तो वो खाली जल्दी जल्दी हम अगिया निकाली बोरी तापल जाई।
हम्म।
देखिए ठंडा लगा था दादा बोरी तेरे स्वेटर का ना पहननी है जी।
खा के पहले।
हमार मन रहा कि हम चूल्हा के आगी में बनाई, फिर ना बनौनी है।